वेल्कम बेक तो माईटूब सेल पेपर हैकर कैसे हैं आप सबी लोग आई हूँ बच्छे होंगे और आज की इस वीडियो में देखने वाले हैं जो भी जातर डियलेड फर्स सेमस्टर में हैं उनके लिए हम समाजिक अध्यन का सिक्षर जो पेपर होता है और ये पेपर फिप पेपर होता है आपका फिप्त निमर पेपर होता है आप जानते हैं और इसमें हमारे तीन टाइप के कोशन बनते हैं एक MC कोशन भी पूछे जाते हैं वेरी सॉल्ट कोशन पूछे जाते हैं और शॉल्ट कोशन पूछे जाते हैं तो ये तीन टाइप के कोशन बनते हैं और कोशनों को हम कैसे देखने वाले हैं, बिल्कुल आसानी तरीके से, मैं अभी आपको सॉल्ट, जो, sorry, MC कोशन जो आते हैं, एक्जाम में पूछे जाते हैं, जो भी 4-5 कोशन बनते हैं, उनको मैं आपको क्लिर करा रहो, उसके बार में बेडियो कोशनों करा रहो, पचास-पचास कोशनों की मैं वीडियो प्रवाइड करा हूँ आपको बहुत कम समय गाल we go, लइन और च耶 के बार पर हट एक हैं, पूरा ने जितने इम्पूटेन्ट Qशन दे रहा हूँ, आप हमारे इस पीडियाप को भी डा untuk सकते हैं, जो हमारा नॉप्थ है, इस पीडियाप को भी डानलोड कर सकते हैं, नॉप्ट का लिंग डिसकपशन वाक्स में दे रहा है, आप देखेंगे, all class नोट्स पर टच करेंगे, वहां आपको नोट्स बन जाएगा, यहां बात करने वाले हैं, पचास कोशे में ने पार्ट बन में करा दिये, यह पार्ट टू है, तो पार्ट टू को देख लेते हैं, यहां वो लगा है काली दास, तथा, या काली दास याद रखना है, उनकी कुछ रचनाए थी, अभिज्यान को सल्तनम बोला जाता है, और उसके कह सकते हैं, धन्मंत्री, ठीक है, इसके किसके दरवार में नौरतन थे, यहां बोलागे, धन्मंत्री किसके दरवार में नौरतन थे, तो काली दास तथा धन्म आपको चंद्रगुप्ति दुतिये के थे तो जिसने भी option नमर बी को लोग किया है परमसत्ता आंसर नेक्स कोशन यहां बोला गया कि चीनी यात्री जुफाहान था वो किसके सासनकाल में भारत आया था मैंने का होंग संग जो आया था वो हर्स बंदर के आया था लेकिन पर करके आएगा अपने चेहरा उपर करके आएगा इसे करके दिखाते हो कि अंदर अंदर दौँआ नी जाएगा संबंद के इस तरीके से याद रखना संबंदर घृति पूप्ति यहां निया रखें कभी भूलने वाले नहीं है जैसे मैंने फर्स पेपर में फर्स जाएगा आपका हैंक सोंग ठीक है नेक्स कोशिन है बोला गया है कि भारत का नेपोलियम थे भारत का नेपोलियम किसे बोला जाता है तो समुद्र गुप्त को बोला जाता है समुद्र गुप्त को भारत का नेपोलियम बोला जाता है इस सारी को याद रखना है बहुत जाद इंपोलियम कोशन है नेक्स कोशन बोला गया है गुप्त समराज का संस्तापक था तो गुप्त समराज का संस्तापक कौन था तो आपको है, नेक्स कोशन है, मनुस्हाइ ने सबसे पहले किस धातु का प्रियोक किया था तो सबसे पहले पिटा तावए का उसने प्रियोक किया था, हसे नम्बर i को लॉक करेंगे, नेक्स कोशन यहां बूला गया है, कि न अब नप पाशन काल में अविस्कार हुआ था तो नप पाशन काल में किसका विस्कार हुआ था आपको पता है वो किसका हुआ था आग का भी हुआ था नवलो नए जर्म दे हुआ था तो आग का जर्म उन्हों दिया था पहिया का इसको याद रखना है बहुत आग का और पहिया का अविस्कार किया गया था next question बुना गया है समयक ज्यान और समयक दर्सक समयक अचार अचार यह तीन रतन है रतन थे किस चीज के रतन थे यह यह तीनों रतन विटा जैन धर्म के थे ठीक है याद रखना option number ग्यान दर्सन और आचरण जो थे वो जैन धर्म के रतन थे बलब यह तीन उन्होंने अपने बिचार दिये थे इस तरीके से कह सकते है महाविर स्वामी आप जानते हैं जो 24 नंबर के जैन धर्म के तीर्थक थे अब यहाँ आप से पूचा गया है कि उनका जर्म हुआ कहा था तो आपको पता है उनका जर्म कुंड ग्राम में हुआ था बैसाली के कुंड ग्राम में option number एक को लोग करेंगे यह 24 में तीर्थक थे next question आपके सामने है एक बार देखेंगे प्रामिंट किस देश में है देखिए देखो आप इसकी बात कीजाए आप देख सकते हो 2017 में एक कोशन पूछा गया था कि प्रामिंट किस देश में है तो आप सभी को बताऊगा option number जिसने भी दिया है C, मिस्र में है प्रामिंट ठीक है जिसे प्रामिंट भी बोला जाता है नेक्स कोशन बोला गया है पहिये का विस्कार हुआ था तो पहिये का विस्कार कब हुआ था आप बताएंगे पहिये का विस्कार कब हुआ था तो नब पाशन काल में हुआ था और आग का दोनों का भी मैंने आपको बताया था next question बोला गیا है यातृ मंत्र sorry गातृ मंत्र का संपन्द किसे है तो गात्री जो मंत्र था वो रिडवेच से संपन्द किसे है तो गातील next question बोला गया है बुद्ध और संग और धर्म और तिरतन है बुद्ध संग एवम धर्म तिरतन किसके हैं तो आपको सभी को बता होगा वो थे बौध धर्म के option नमर B को लॉग करेंगे next question बुला गया है बौध धर्म के संस्तावक थे तो बौध धर्म के कौन संस्तावक थे तो आप गोगे महात्मा बुद्ध बौध धर्म के संस्तावक थे next question यहाँ बुला गया है कि सिंदू सभिता का सरवदिक उप्यूक्त नाम क्या है तो सिंदू सभिता का सबसे उप्यूक्त जो नाम है वो है हडपा सभिता option बर एक को लॉग करेंगे next question यहाँ बुला गया है आप देखने मातल सही आप एक दूआर वीडियो को देखेंगे तो आपको सारा याद हो जाएगा ठीक है उसके बाद में है आरंबिक वैदिक साहित साहित में जो सरवदिक वडिक नदी है वो कौन सी थी तो आपको पता है वो सिंदू नदी सबसे ज़्यादा इंपोर्टेंट नदी थी उसमें next question बोला है सिंदू घाटी साहबदा के लोगों का मुखे ब्यप्साय क्या था मतलब कि वो क्या काम करते थे तो आपको पता है वो किर्सी करते थे option नमर डी को लोग करेंगे next question बोला गया है सिंदू सबसे ब्रहत इसनार अगर कहां पर पाया गया तो आपको पता है वो पाया गया था मोहन जोदरों में option नमर जिसने A को लोग किया है बिल्कुल right है next question आपके सामने है हरपपा सबसे अंतरगत हल से जोते गए खेल का साक्ष कहां से मिला था मतलब जो हरपपा सबदा में खेज जोते गए थे उसमें उसका साक्ष मिला था कि हाँ उसमें हल से खेज जोता करते थे तो वो कहां से मिला था बो मिला था काली बंगा से option नमर जिसने भी दिया है नेक्स कोशन बुला गया है सौधब सबदा की इटो का किसके इस्थान पर इस्थान से मिला है तो आप कोगे बुवी काली बंगा से ही मिला है नेक्स इटे भी बिटा काली बंगा से मिली थी नेक्स कोशन बुला गया हडपा सबदा की कोच कब होई थी या कब हुई थी आपको बता रहा है तो वो ही थी 1921 में नेक्स कोशन यहां बुला गया है हरफपा के लोगों की समाजिक पदिती कैसी थी तो हरफपा के लोगों की समाजिक पदिती थी वो थी बेटा उचित समाजबादी ठीक है समताबादी थी ठीक है उच्छे समताबादी की बात करेंगे नेक्स कोशन यहां बुला गया है उत्रिये धर्बन से दक्षण धर्बन तक खीची गई रेखा क्या होती है वो बेटा दिसांतर रेखा कहला आती है दिसांतर रेखा नेक्स कोशन बोला गया है भारती लोकतंतर के समक्स चिनोती है तो बिटा ये बीटीसी 2017 में फेश्ट पूशा गया आप देख सकते हैं तो option नमर जिसने C दिया है विल्कुल राइट होगा संप्रदायत बता option नमर जिसने भी दिया है C विल्कुल राइट है नेक्स कोशन बोला गया है भारत और पाकिस्तान के मद अंतराष्टी सीमा कौन सी है तो अंतराष्टी सीमा को रेट क्लिफ रेखा मैंने उपर बताया था ये सीमा वो ली जाती है रेट में राइड हो जा हम इसा खत्रा रहता है हां आपका घृटária जाती है यहां देखोँ समाजिक अध्या से लक्षण आपका पेपर दो चल रहा हा विटा अब हम 80 कोशन को देखेंगे, 80 कोशन है, चाड़क के द्वारा लिखित, सर्व चाड़क के द्वारा लिखित, जो अर्थसास्त्र के वर्ण है, उसके बारे मैं आपको बताना है, ठीक है, जिसे ताध कालिक बोल सकते हैं, तो ताध के दोधर पंद्रा में पोशन पूचा गया, त प्रियोग करते थे, बिब बने थे, किस चीज के बने थे, जो आदी मानक अपने रक्षा के लिए औजारों का यूज़ करते थे, वो था पत्थर के बने हुए औजार थे, नेक्स्कोशन आपके सामने है, निमनेक्र से कौन सा समाजिक अध्यन के अंतरकत नहीं आता है, तो रसाइन जो केमिस्ट्री से बोला जाता है वो समाज विग्जान के दगत नहीं हाती, ठिक है, यहाँ बूला गया है कि पिर्थभी के मद से गोजनने वाली रेखा कौन से है, पिर्थभी के जो मद से निकल दिया बूह भूमद रेखा कहला दिया नेक्स कोशन आप से बोला ग जब सूर्य और चंद्रमा के बीच में पिर्थवी आ जाती है तो उसमें क्या होता है उसमें पिर्थवी और सूर्य के बीच में चंद्रमा आ जाता है तो उसमें सूर्य ग्रहन पड़ता है याद रखना पिर्थवी देखो पिर्थवी और सूर्य के बीच में चंद्रमा आ ज और चंद्रमा और सूर्य के बीच में पिरत्वी आ जाए तो सूरी गराण पढ़ता है कि पिरत्वी ज़्विह नहीं पढ़ता है इस वात को यादर रहना है ठीक है? हाँ, next question यहाँ बोला गया है, मोहन जोदरु कहा इस्तित है तो मोहन जोदरु बेटा जो है, वो सिंदू में इस्तित है, वो पाकिस्तान में बोला जाता है, next question बोला गया है, हरपपस अवधा के सरवधिक मानता प्राब्ट समय क्या था, सबसे ज़ादा मानता लुप्रादी में ग्राम पंचाद का गटन होता है तो वो किस सर पर होता है तो ग्राम इस सर पर होता है बिटा किन बस्तूओं के उत्पादन से उत्पादन में सरपर्थम थे मैंला कौन सा उत्पादन सबसे ज़्यादा करते थे हडपा के लोग next बानवा कोशन निमनिकेट बेदवान में से हडपा सबदा का सरपर्थम कोज करता कौन था तो हडपा काज़ा की खोज किसी ने की थी तो आप कहेंगे दैराम सहिनी ने की थी next question है किस कह रहा है किस सब्धा को नील नदी का दरजा कहते हैं किसको नील नदी का दरजा दिया गया था तो आपको सबी को बताऊगा वो मिसर के सब्धा को दिया गया था सूरिय के गिरहों की संख्या कितनी है तो वो है आठ नेक्स कोशन यहाँ बूला गया है बे रेखा जो भूमद रेखा के समानतर उत्री और दक्षरी ध्रोबों के भागों में पूर्व से पस्चिम की और खिची मानी जाती है वो कहलाती है तो आप्शन नमर बो कहलाती है अक्षंक रेखा है भारत के किन गोलार्द में इस्तित है भारत किस गोलार्द में इस्तित होता है तो आपको पता है वो है उत्तरी गोलार्द में भारत इस्तित है उत्तरी गोलार्द में नेक्स कोशन है दिसांतर रेखा का दूसरा नाम क्या है दिसांतर रेखा का जो दूसरा नाम है बो है माध्य रेखाएं next question बोला गया है हमारे सौर मंडल में ग्रहों की कुल संक्या कितनी होती है हमारे मंडल में सौर ग्रहों की संक्या है वो 8 है 99 question को देखिए 99 question बोला गया है पुछल तारे बने होते हैं बो बेटा BTC 2015 में पूछा है option नमर D is right होगा चटान वर्फ और धूल और गैसों के आकासी पिंडो से सौबा question है एक पूर्णमा में एक पूर्णमा से दूसरी पूर्णमा तक अपनी कलाओं को पूरा करने में चंद्रमा का लगने वाला समय क्या होता है तो बो होता है विटा option नमर जुसने ए दिया है 31 दिन मिलकूर राइट होगा 31 दिन पूर्णमा आती है ठीक है पूर्णमा सी जे बोलते हैं तो ये था 2022 और 23 के लिए important question जो आपके लिए बहुत ज़्यादा important है BTC exam या फिसे हम DLA first semester की बात करने वाला है अब मैं उसको हम 101 से इसके पार्ट थर्ड को देखेंगे ये पार्ट टू था हमारा हमने पार्ट टू को देखा पार्ट थर्ड को हम देखेंगे अगले वीडियो में और चैनल को अभी subscribe कर लिजिए बैल आइकन को प्रेस करती है थैंक यू फो पॉच्छे इस वीडियो बाई बाई